सब्सक्राइब कीजिए एजुकेशन प्लेनेट यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एजुकेशन और टेक वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
प्रिय विद्यार्थियों, Education Planet चैनल नोहर पर आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा सात में हिंदी विषय का पाठ दो और पाठ का नाम है दादी माँ। इस पाठ को हम पूरा कंप्लीट इसका सॉल्यूशन हम करेंगे, पूरा पाठ, उसका पाठ का सारांश, लेखक का परिचय, उनकी रचनाएं और फिर इस पाठ के प्रश्नोत्तर। इसके लेखक हैं शिव प्रसाद सिंह, हिंदी के विख्यात साहित्यकार। इन्होंने इस पाठ की रचना की है। तो हम पाठ को प्रारंभ करते हैं। हिंदी के साहित्यकार शिव प्रसाद सिंह का जन्म 19 अगस्त 1928 को बनारस के जलालपुर गांव में हुआ। इनके विकास में उनकी दादी माँ, पिता और माँ का विशेष योगदान रहा था। उनकी पहली कहानी दादी माँ थी। इस कहानी से नई कहानी का परिवर्तन स्वीकार किया गया। यही पहली कहानी थी जिसे पहली आंचलिक कहानी होने का गौरव प्राप्त हुआ। इन्होंने उपन्यास, कहानी, निबंध आदि लिखे। इनकी मृत्यु 28 सितंबर 2008 को हुई। जो इन्होंने रचनाएं की उनकी हम बात करें तो नीला चांद, गली आगे मुड़ती है, धतूरे का फूल, कोहरे में युद्ध, दिल्ली दूर है आदि इनकी रचनाएं। फिर इनको जो सम्मान मिले 1990 में इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। अब हम इस पाठ दादी माँ, इस पाठ का सारांश हम लेते हैं। इस कहानी के लेखक शिव प्रसाद सिंह है। कहानी में लेखक ने अपनी दादी माँ के उदार स्वभाव और ममतापूर्ण हृदय का परिचय कराया है। लेखक जरा सी कठिनाई से व्याकुल हो जाता है तो उसके मित्र पीछे पीठ पीछे उसके इस स्वभाव का मजाक उड़ाते हैं। लेखक को अपनी दादी माँ की याद आती रहती है। कभी अपने बचपन के दिनों को याद करते हुए कहता है कि कुआर के दिन आ गए हैं, गांव में चारों ओर पानी भरा है। पानी के साथ बहकर आए पौधों के सड़ने से एक विचित्र गंध फैली है और लेखक को बचपन में बरसात में नहाना याद आ रहा है, नहाकर उसका बुखार आना याद आता है। और लेखक के बीमार होने पर उसकी दादी माँ उसका बड़ा ध्यान रखती थी। दादी माँ नहाकर घर पर आई और पतले दुबले शरीर पर सफ़ेद धोती पहनी। आते ही लेखक के शरीर को छूकर उसका बुखार देखती। दिन भर चारपाई के पास बैठी लेखक का ध्यान रखती। किसी पवित्र स्थान की मिट्टी मुंह पर डालती, माथे पर लगाती, लेखक के खाने पीने का ध्यान रखती। दादी माँ को बहुत किस्म की दवाओं के नाम याद थे। गांव में भी कोई बीमार हो जाता तो दादी माँ वहीं जाकर उनकी भी उनका भी ध्यान रखती। वे मलेरिया, निमोनिया आदि बीमारियों का अनुमान तुरंत लगा लेती थी। वे महामारी और विसूचिका आदि बीमारियों के दिनों में सुबह उठकर लौंग और गूगल और धूप लगाती, साफ सफाई का बहुत ध्यान रखती। आजकल बुखार आने पर लेखक को दादी माँ का अभाव सहज ही याद आ जाता है और दादी माँ को गांव की हर शादी में बुलाया जाता। उनके पहुंचने से पहले कार्य आरंभ नहीं होता था। एक दिन मैंने दोपहर को घर लौटने पर देखा कि दादी माँ किसी को डांट रही थी। दादी माँ से धन्नो कुछ पैसे उधार ले गई थी तो दादी माँ उसे ही डांट रही थी कि तुम पैसे वापस करो। रामी की चाची धन्नो रोती हुई दादी माँ के पैरों की ओर झुकी, कहा, बेटी की शादी होने वाली है। लेखक ने दादी माँ से आग्रह किया कि बेचारी गरीब है, दे देगी, लेकिन दादी माँ ने मुझे भी डांट दिया। एक दिन वह महिला रास्ते में मिली और लेखक को आशीर्वाद दे रही थी। मैंने पूछा तो उसने बताया कि दादी माँ ने सारा उधार का पैसा माफ़ कर दिया और अपनी ओर से दस रुपये का नोट भी दिया। दादी माँ ने उसे कहा कि जैसे जैसे तेरी बेटी वैसी मेरी, पाँच दस रुपये के लिए हंसाई मत कराना। लेखक के भाई किशन के विवाह के दिनों की बात है। रात को सभी स्त्रियां रतजग्गा कर रही थी, इसको कहीं कहीं राती जोगा भी कहते हैं। विवाह की रात को अभिनय होता जिसमें पार्ट औरतें ही करती थी। मैं बीमार होने के कारण बारात में नहीं जा सका। मेरा भाई राघव दालान में सो रहा था। औरतों ने ऐतराज़ किया तो दादी माँ ने हमारा पक्ष लिया। लेखक को हंसी आई तो देबू की माँ उसके पीछे पड़ गई। दादी ने डॉक्टर को बचाया। अतः कोई भी अपराध हो जाने पर हम दादी के पास पहुंच जाते थे। दादी जी की मृत्यु के बाद दादी जी, सॉरी, यहाँ पे दरअसल यहाँ दादा लिखा होना चाहिए था, तो यहाँ आप दादा पढ़िएगा। दादाजी की मृत्यु के बाद दादी जी उदास रहने लगी। लोगों के कपटी व्यवहार से तथा लेखक के पिता द्वारा दादी के श्राद्ध में मनमाना खर्च किए जाने से वह और भी उदास रहने लगी थी। एक बार जाड़े के दिनों में दादी माँ ने गीली धोती पहनी और एक कोने में दिया जलाकर बैठी थी। लेखक को चिंता हुई तो उसकी दादी माँ से रोने का कारण पूछा तो दादी माँ ने लेखक के खाना न खाने की बात कहकर बदल दी। मैंने दादी माँ को कहा कि धोती तो बदल लो। दादी माँ ने कहा, मुझे सर्दी गर्मी नहीं लगती। एक बार लेखक के पिता और बड़े भाई रुपए पैसे की बात कर रहे थे। पिताजी उदास थे और दादी माँ ने उन्हें धैर्य बंधवाया। उन्होंने दादाजी द्वारा लिया गया कंगन निकाल कर लेखक के पिता को दिया। सचमुच मुझे दादी माँ देवी सी लगती थी। लेखक पुरानी यादों से बाहर आया। लेखक के भाई किशन द्वारा भेजा गया पत्र उसके हाथ में था, जिसमें दादी माँ के देहांत की सूचना थी, लेकिन उसे विश्वास ही नहीं हो पा रहा था। अब इसमें जो कठिन शब्दार्थ आए हैं उसकी हम बात करेंगे। कमजोरी, कमजोरी यानी कमी, और लवंग, लवंग या लौंग शब्द के लिए आया है। शुभ चिंतक, हमारा भला सोचने वाला, प्रसन्न, खुश। प्रतिकूलता, विरोधी बात या विरोध की स्थिति या हमारे पक्ष की स्थिति नहीं हो उसको प्रतिकूलता कहेंगे। बरबस, जबरन। शरद वर्षा के बाद और शीत ऋतु के बीच का मौसम, धुंधली छाया, अस्पष्ट रूप जिसमें कुछ साफ दिखाई नहीं देता हो, विचित्र, अजीब, जलाशय तालाब, चिवड़ा, भुने हुए चावल को चिवड़ा कहा है। चेत, चेत यहाँ पे चैत्र जो हिंदी का माह है, जो हमारे देशी माह आते हैं महीने, उसमें चैत्र भी एक महीना है, तो चैत चैत्र के रूप में यहाँ लिखा गया। लाई, लाई कहा गया है खील को। कुआर, वर्षा ऋतु का अंतिम महीना, उसको कुआर कहा गया है। ज्वर, बुखार को कहा गया है। साबू, साबूदाना के लिए प्रयोग हुआ है। परिस्थितियाँ, परिस्थितियाँ का अर्थ है हालात और समय। उदास, दुखी। मुंह में राम बगल में छुरी, इसका अर्थ है मुंह से तो अच्छा बोलना लेकिन मन में कपट रखना। शुभ चिंता, भला चाहना। डामाडोल, अस्थिर। अतुल, बहुत सारी। शाप भ्रष्ट, साप दिए जाने के कारण संसार में मनुष्य के रूप में जन्म लेना। धूमिल, अस्पष्ट। विलीन, अदृश्य हो जाना। घिनौनी, घृणित। अब इसके आए हैं प्रश्नोत्तर। तो पाठ्य पुस्तक के प्रश्नोत्तर हम इसमें अभी ले रहे हैं। पहला प्रश्न है, लेखक को अपनी दादी माँ की याद के साथ साथ बचपन की और किन किन बातों की याद आ जाती है? तो इसका उत्तर होगा, लेखक को अपनी दादी माँ की याद के साथ साथ बचपन की अनेक घटनाएँ याद आ जाती है। क्वार के दिनों की याद, जलाशयों में नहाना, बीमार हो जाने पर दादी माँ द्वारा उनका खाने पीने और सेहत का ध्यान रखना, दादी माँ का दूसरों के प्रति सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार रखना, धन्नों की बेटी की शादी में पैसे माफ़ कर दिए, उनकी सहायता की, पिता के दुखी होने पर माफ़ करना और सहायता करना, पिता के दुखी होने पर अपना कंगन देकर उनकी सहायता करना। प्रश्न नंबर दो है, दादा की मृत्यु के बाद लेखक के घर की आर्थिक स्थिति खराब क्यों हो गई? दादा की मृत्यु पर पिताजी ने दादी के मना करने पर भी उनके श्राद्ध पर बहुत सारा धन खर्च कर दिया, जिसे लेकर घर की आर्थिक स्थिति खराब हो गई। तीसरा प्रश्न है, दादी माँ के स्वभाव का कौन सा पक्ष आपको सबसे अच्छा लगता है और क्यों? वैसे तो दादी माँ के स्वभाव की अनेक अच्छाइयाँ हैं, लेकिन मुझे दादी माँ की सहानुभूति की भावना सबसे अच्छी लगी। उन्होंने धन्नों को उधार दिया हुआ पैसा माफ़ कर दिया और उसकी बेटी की शादी में और उसकी सहायता की। प्रश्न नंबर चार है, आपने इस कहानी में महीनों के नाम पढ़े, जैसे क्वार, आषाढ़, माघ, इन महीनों में मौसम कैसा होता है लिखिए। इसका उत्तर है उत्तर है क्वार का महीना वर्षा ऋतु का अंतिम महीना होता है। इस महीने वर्षा प्राय थम जाती है। इस मौसम में न तो गर्मी होती है और न ठंड होती है। आषाढ़ के महीने में बरसात का मौसम रहता है, गर्मी कम हो जाती है, बादल घुमड़ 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 कर छाने लगते हैं। और माघ के महीने का कहानी में वर्णन है, इस महीने में ठंड पड़ती है और पाला भी पड़ता है। पांचवा प्रश्न है, अपने अपने मौसम की अपनी अपनी बातें होती है। लेखक के इस कथन के अनुसार यह बताइए किस मौसम में कौन कौन सी चीज़ें विशेष रूप से मिलती है? तो इसका उत्तर है, हर मौसम में अलग अलग तरह की चीज़ें मिला करती है। गर्मी के मौसम में खरबूजे, तरबूज, ककड़ी आदि फल अधिक होते हैं, हल्के सूती कपड़े पहने जाते हैं। बरसात के मौसम में आम, जामुन, अनार, फालसा आदि फल पाए जाते हैं। इस मौसम में कई त्यौहार आते हैं। रक्षाबंधन के समय सेवैयाँ, घेवर, फेनी आदि खूब खाए जाते हैं। कृष्ण जन्माष्टमी पर पाग पंजीरी बनती है। जाड़े के दिनों में ठंड पड़ती है, मौसम में ठंड रहती है। इस मौसम में खान पान और ठाट बाट के रहने का जोर होता है। गर्म पकौड़े और ये भगोड़े, जलेबी, कचौड़ी, तिल के लड्डू खूब बनते हैं। गर्म कपड़ों का प्रयोग होता है और जाड़ों के प्रारंभ में दीपावली का त्यौहार होता है। इस अवसर पर खील, बतासे और मिठाइयाँ भी खूब मिलती है। भाषा की बात करेंगे तो देखिए पहला इसका प्रश्न है, नीचे दी गई पंक्तियों पर ध्यान दीजिए। जरा सी कठिनाई पड़ते अनमना सा हो जाता है, मन सन से सफ़ेद। समानता का बोध कराने के लिए सा, सी, से का प्रयोग किया जाता है। जैसे ऐसे पांच और शब्द लिखिए और उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए।
देखिए, ये शब्द है समान, जैसा, तरह, अनुरूप, सदृश, वाक्य में प्रयोग है जैसा। राम श्याम जैसा लंबा नहीं है, समान। राजा हरीशचंद्र के समान कोई सत्यवादी नहीं हुआ, तरह सोन रघु की तरह तेज दौड़ता है, सदृश, बच्चे फूलों के सदृश कोमल होते हैं, अनुरूप, मंदिर में भगवान की मूर्ति उनके अनुरूप ही बनी है। अब इसका अगला प्रश्न है, कहानी में छू छू कर ज्वर का अनुमान करती, पूछ पूछ कर घर वालों को परेशान कर देती, जैसे वाक्य आए हैं। किसी क्रिया को जोर देकर कहने के लिए एक से अधिक बार एक ही शब्द का प्रयोग होता है, जैसे वहां जा जाकर थक गया, उन्हें ढूंढ ढूंढ कर देख लिया। इस प्रकार के पांच वाक्य आप और बनाइए। देखिए इसका उत्तर है, उसने रो रो कर अपनी करुण कथा सुनाई। दो बार प्रयोग हो गया। गर्मी में तप तप कर नदी का पानी सूख गया, पानी बरसते बरसते दो दिन हो गए। लड़के ने जिद कर कर के घड़ी ले ली, छह बजते बजते हम गांव पहुंचे। तो ये वाक्य में प्रयोग हमने कर दिया है। अब अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न भी इसके हम देख लेते हैं। लेखक का मन कब अनमना सा हो गया था? जरा सी कठिनाई पड़ते लेखक का मन अनमना सा हो गया था। दूसरा प्रश्न है, लेखक के मित्र पीठ पीछे क्या कहकर उसका मजाक उड़ाते थे? तो लेखक के मित्र उसकी पीठ पीछे कमजोर और जरा सी प्रतिकूलता से घबराने वाला कहकर उसका मजाक उड़ाते थे। तीसरा प्रश्न है, लेखक को किन दिनों की याद आती है? तो इसका उत्तर है, कुवार के दिनों की याद आती है। लेखक बीमार क्यों हुआ? लेखक जलाशय के पानी में नहा धोकर बीमार हो गया था। अब प्रश्न नंबर पाँच हम लेते हैं, लेखक को कैसी बीमारी अच्छी लगती थी? लेखक को हल्की बीमारी अच्छी लगती थी जिसमें थोड़ा थोड़ा ज्वर हो और सिर में मामूली सा दर्द हो। अगला प्रश्न है, दादी मलेरिया और निमोनिया जैसी बीमारियों का पता कैसे लगाती? दादी मलेरिया और निमोनिया का अनुमान विश्वास के साथ सुनाती, यानी इनका पता वो अनुमान के साथ में लगाती थी। लेखक को कैसे बुखार को बुलाने का मन नहीं होता? दादी माँ की देखभाल के बिना वाला बुखार लेखक को अच्छा नहीं लगता था। अब और इसके महत्वपूर्ण प्रश्न उनको और लेते हैं। पहला है, दादी माँ के उत्साह और आनंद का क्या कारण था? लेखक के किशन भैया की शादी। एक दिन लेखक ने क्या देखा? एक दिन लेखक ने देखा कि दादी माँ रामी की चाची धन्नो पर बिगड़ रही थी। धन्नो पर दादी माँ क्यों बिगड़ रही थी? क्योंकि धन्नो ने अपनी बेटी की शादी के लिए पैसे उधार लिए थे, उससे दादी माँ पैसे वापस मांग रही थी। चौथा प्रश्न है, धन्नो पर बिगड़ते देख लेखक ने दादी से क्या कहा? लेखक ने दादी से कहा, जाने तो दादी बेचारी गरीब है, दे देगी कभी।
पांचवा प्रश्न है, एक दिन लेखक को रामी चाची मिली तो उसने लेखक से क्या कहा? एक दिन रास्ते में रामी की चाची धन्नो मिली तो वह लेखक को आशीर्वाद देकर कहने लगी, दादी मैंने उसके सारे पैसे माफ़ कर दिए और उसे पैसे भी और दिए थे। छठा प्रश्न है, किशन के विवाह में लड़कों के बारे में दादी ने क्या कहा? दादी माँ ने औरतों से कहा कि लड़कों से क्या पर्दा, लड़के और ब्रह्मा का मन एक सा होता है। सातवां है, दादी माँ उदास क्यों रहने लगी? दादाजी की मृत्यु के बाद दादी माँ उदास रहने लगी थी। प्रश्न नंबर आठ है, दादी माँ ने लेखक के पिताजी और किशन भैया को क्या चीज़ दी? दादी माँ ने दादी जी द्वारा दिया गया सोने का कंगन लेखक के पिताजी और किशन भैया को दे दिया। अब देखिए इसमें दादी माँ ने यहाँ दादी जी द्वारा दिया, यहाँ दादा आप लिखना, यहाँ दादा आएगा। नवा प्रश्न है, किशन भैया का पत्र मिलने पर लेखक के मन में क्या प्रश्न पैदा हुआ? इसका उत्तर है, किशन भैया का पत्र मिलने पर लेखक के मन में प्रश्न पैदा हुआ कि क्या सचमुच दादी माँ नहीं रही? तो इस प्रकार से एक बहुत ही सुंदर हमने पाठ दादी माँ इसको हमने पूरा किया है। हम फिर मिलेंगे एक अगले पाठ के साथ में। तो वीडियो आपको अगर अच्छा लगता है तो आप इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य करिएगा।